Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ाएंगे अपने rural development चैप्टर को। और गाइस आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि गवर्नमेंट जब बहुत सारे रूरल क्रेडिट सिस्टम लेकर आई थी, चाहे मतलब गवर्नमेंट ने लास्ट वीडियो आपने देखी या नहीं देखी जिसमें मैंने बताया था कि गवर्नमेंट कौन-कौन से सोर्सेज लेके आई थी गाइस, जहां से हमारे फार्मर्स की जो नीड होती थी उधार की, क्योंकि आपको पता है कि खेती में, अ, खेत में बीज बोने से लेकर खेती हो जाने पर बिक जाने का समय बहुत बड़ा अंतराल का होता है, तब उनको पास जाके पैसा आता है। यानी कि बीज बुआई से लेकर, बीज बोते हैं ना हम लोग ज़मीन पर, तब बुआई से लेकर वो बड़ी होती है खेती, उसके बाद कटती है फसल, बिकने जाती है, तब पैसा आता है। तो जो ये बीज का समय है, इस समय पर जो हमें ये पैसे की नीड होती है तो किसान कहाँ से पूरी करते हैं गाइस, वो उधार लेते हैं, जो कि मैंने आपको बताया था। एक तो होते हैं नॉन इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज, आसपास से उधार ले लेना, मनी लेंडर से, रिलेटिव्स वगैरह से। एक होता है गवर्नमेंट से, इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज से उधार लेना। तो हमने लास्ट वीडियो में तो वो सारी चीज़ें पढ़ ली हैं। अब गाइस यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि गवर्नमेंट ने जो इतने प्रयास करे, नाबार्ड बैंक लेके आए, that is National Bank for Agriculture and Rural Development. और कौन से बैंक आए थे आपके, कोऑपरेटिव बैंक आए थे, आपके rural development बैंक आए थे, लैंड डेवलपमेंट बैंक आए थे, बहुत सारे बैंक आए। अब फिर भी फेल क्यों हो गए हम, फिर भी क्यों फेल हुए, यानी कि क्यों हमारा जो rural banking सिस्टम था ढंग से काम नहीं कर पाया, कहाँ कमी रही, तो आज उसी को हम पढ़ने वाले हैं गाइस। सबसे पहली कमी जो रही थी ना पूरे उसमें, दैट इज इनसफिशिएंसी। ये तो मैंने पूरी बुक में देख लिया, हर जगह इनसफिशिएंसी दिखाई गया है। भाई क्यों दिखाया गया है, क्योंकि डिमांड ज्यादा है और सप्लाई हो नहीं रही। आपको पता है हमारे देश में सरकारी काम किस तरीके से होते हैं, डिमांड तो ज्यादा थी लेकिन सप्लाई उतनी नहीं थी, सफिशिएंसी नहीं थी प्रॉपर, इनसफिशिएंसी थी। इनसफिशिएंसी की वजह से यानी कि हम लोग उनकी डिमांड्स को पूरा करने में सफिशिएंट नहीं थे। एक तो मेन रीजन ये है कि हमारा rural banking का जो सिस्टम था वो प्रॉपर से काम नहीं कर पाया। सेकंड क्या था, inadequate coverage of institutional sources. Bank हर जगह नहीं है। अभी आप अगर किसी अच्छी जगह रहते हो तो वहां पर आपको आसपास बैंक नजर आ जाएंगे। मैं तो दिल्ली में रहती हूँ तो मुझे तो यहाँ पे बैंक ही बैंक नजर आते हैं, लेकिन गाइस अभी भी इंडिया में ऐसी जगह है जहाँ पे बैंक नहीं है। बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पे बैंक नहीं है। तो वहां पर जब बैंक ही नहीं होगा तो वो उधार कहाँ से लेंगे, और उधार नहीं लेंगे तो किस तरीके से गवर्नमेंट का rural banking सिस्टम एप्लीकेबल हो पाएगा। तो इनएडिक्वेट कवरेज यानी कि हमारी कवरेज जो थी बैंक ओपन करने की या इंस्टीट्यूशनल सोर्सेज ओपन करने की, वो इनएडिक्वेट थी, कम थी।
तीसरी चीज, इनएडिक्वेट अमाउंट सेक्शन। अब बंदा लोन लेने जा रहा है एक लाख का, आप उसके हाथ में थमा दो पचास हजार, तो बंदा एक लाख रुपए की उसकी मशीन आनी है, उसका जो भी सामान आना है एक लाख का आना है, आपने हाथ में थमाए पचास हजार, अब वो बाकी के पचास हजार किससे मांगेगा? आप बताओ किससे मांगेगा? एक तो गवर्नमेंट से उधार लिया, तो जो अमाउंट गवर्नमेंट सैंक्शन करती थी ना गाइस, वो कम होता था। अब जिससे उसकी जो ज़रूरत है, मेन जो ज़रूरत है कि उसने ट्रैक्टर खरीदना है या कुछ और सामान खरीदना है, वो पूरा नहीं हो पाता था, जिसकी वजह से जो उसको पैसा मिलता भी था लोन का, वो अदर पर्पजेज में यानी कि घर में या किसी और कामों में खर्च हो जाता था। तो यानी कि ये बहुत एक बड़ी समस्या थी गाइस कि एक बंदे को अगर सपोज करो तीन लाख का लोन चाहिए अपना कोई ट्रैक्टर वगैरह खरीदने के लिए, और उसको हम लोन दे रहे हैं एक लाख का, तो बाकी के अमाउंट के लिए वो कहाँ जाएगा? तो जिसकी वजह से जो ये पैसा होता था ये भी अलग-अलग जगह खर्च हो जाता था, और जो उसका मेन पर्पस होता था कौन सा, ट्रैक्टर खरीदना, वो आ ही नहीं पाता था। तो जो उसका एम होता था वो पूरा नहीं हो पाता था इनएडिक्वेट अमाउंट ऑफ सैंक्शन की वजह से। तो कैसे ये बैंकिंग हमारी कामयाब हो सकती है अगर हम लोग लोन ही उतना नहीं दे रहे जितना उन्हें चाहिए। उसके बाद है गाइस चौथा, less attention to poor and marginal farmers, यानी कि लोन उन लोगों को तो मिल रहा था जो लोगों के पास ऑलरेडी पैसा था, लेकिन जो लोग वीकेंड सेक्शन के हैं, जो ऑलरेडी गरीब है बंदा, पुअर है, जिसको इतनी फॉर्मेलिटीज नहीं पता, आप उन्हें लोन नहीं दे रहे। अब आप मानो एक बंदा अगर किसानी कर रहा है और वो नहीं पढ़ा लिखा, उसको इतनी नई फॉर्मेलिटी पता, तो उसे लोन नहीं मिल रहा है, उससे डिफरेंट डिफरेंट डॉक्यूमेंटेशन मांगे जाते हैं, सब कुछ होता है। तो जिसकी वजह से ये लोग जो थे, मतलब हमारे जो बैंकिंग सेक्टर के थे, ये इतना अटेंशन नहीं देते थे पुअर एंड मार्जिनल फार्मर्स को। मे भी हो सकता है इन्हें उम्मीद ना होती हो कि वो लोग पैसा चुका पाएंगे, और एक्चुअल में ज़रूरत तो पुअर एंड मार्जिनल फार्मर्स को ही तो थी, और उन्हीं तक ज़रूरत नहीं पहुंच पा रही, तो कैसे आपका ये सिस्टम कामयाब होगा? तो क्योंकि इन्होंने लेस अटेंशन दिया पुअर एंड मार्जिनल फार्मर्स को, जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, तो सिस्टम तो फेल होना ही था। फिर फिफ्थ है guys, growing overdues. Growing overdues का मतलब क्या है कि अगर एक किसान ने लोन लिया और वो नहीं चुका पाया, इंटरेस्ट लगता रहा लगता रहा, ऐसे बहुत सारे किसान होते हैं जो उधार लेते हैं और पैसा नहीं चुका पाते, जिसकी वजह से ओवरड्यू होता रहता है, पैसा बहुत जुड़ता रहता है, और इस तरीके से जो एक बैंकिंग सिस्टम है वो फेल हो जाता है, क्योंकि वो लोन तो प्रोवाइड कर रहा है लेकिन इन रिटर्न उसका रीपेमेंट नहीं आ रही लोन की, तो वो कैसे आगे के लिए उधार दे देगा। तो भी हमारा बैंकिंग सिस्टम इस वजह से भी फेल होना बड़ा ही लाजमी था कि लोग लोन लेने वाले लोन लेके चले गए, यानी कि अगर आपके फार्मर्स हैं उन्होंने लोन ले लिया और घर चले गए, लेकिन रीपे नहीं हो रहा पैसा, पैसा वापस नहीं आ रहा बैंक के पास, तो अब बैंक आगे कैसे उधार देगा? तो ग्रोइंग ओवरड्यूज भी एक रीजन है rural banking के फेल होने का। तो गाइज ये सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से rural banking सक्सेसफुल इतना नहीं हो पाया। ये प्रॉब्लम्स हम लोगों ने फेस करी, हमारे देश में फेस करी गई। आई होप आप लोगों को समझ आई होंगी। और गाइस ये जो प्रॉब्लम हम लोग किताबी तौर पे पढ़ रहे हैं, ये एक्चुअल में प्रैक्टिकली तौर पर बहुत बड़ी दिक्कतें हैं जो हमारे सरकार फेस करती है, हमारे किसान फेस करते हैं, और ये सच में एक बहुत बड़ा मुद्दा है जिसके ऊपर काम करना चाहिए। आई होप गाइस आपको ये वीडियो समझ आई होगी, और अगर समझ आई है तो लाइक ज़रूर करना, और अगर चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो कर लो गाइज, और अपने डाउट आप मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हो। Thank you.